तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किसे बैलन डी और पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो आंसर होगा लियोनेल मेसी को। तो अर्जेंटीना के मशहूर फुटबॉल प्लेयर हैं ये लियोनेल मेसी, और अभी इनको आठवीं बार बैलन डी और पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कौन सी बार मिल रहा है इनको ये सम्मान? आठवीं बार मिल रहा है। जबकि क्रिस्टियानो रोनाल्डो की बात करेंगे तो उन्हें ये सम्मान पांच बार मिल चुका है। और लियोनेल मेसी वे वर्तमान में major league soccer football club के लिए खेलते हैं। तो आप यूं भी कह सकते हो ये अवार्ड जीतने वाले वो मेजर लीग सॉकर के पहले खिलाड़ी भी बन गए हैं। तो दुनिया के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉल प्लेयर को ये अवार्ड दिया जाता है। और ये पुरस्कार उनको दिया किसने? तो इंटर मियामी के मालिक और फुटबॉल के दिग्गज खिलाड़ी डेविड बेकहम ने लियोनेल मेसी को ये सम्मान दिया। वहीं अगर हम बात करते हैं महिलाओं का बैलन डियोर पुरस्कार 2023 किसने जीता, तो फिर आंसर होगा एटाना बोनमती ने। वो स्पेन की प्लेयर हैं। मैंने आपको बताया बैलन डियोर ये फुटबॉल का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है और ये 1956 से हर साल पुरुषों को दिया जा रहा है, जबकि 2018 से महिलाओं को ये दिया जा रहा है। ये भी मैंने आपको बता दिया, ध्यान रखना। अच्छा, इसके अलावा दो पॉइंट और याद रखना। अगर आपसे पूछे कि 2023 का सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉल क्लब का खिताब किसे दिया गया, तो आंसर होगा मैनचेस्टर सिटी को। और पूछे 2023 का सर्वश्रेष्ठ महिला फुटबॉल क्लब का खिताब किसे मिला, तो आंसर होगा एफसी बार्सिलोना को। फिर अगला प्रश्न है, अभी हाल में किसे रोहिणी नैयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो आंसर होगा दीनानाथ राजपूत को। तो सामाजिक कार्यकर्ता हैं दीनानाथ राजपूत और इनको अभी ग्रामीण विकास में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए दूसरे रोहिणी नैयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आपसे अगर पूछे कि इस पुरस्कार में कितनी पुरस्कार राशि दी जाती है, तो 10 लाख रुपए। तो उन्होंने छत्तीसगढ़ के बस्तर में आदिवासी महिलाओं को सशक्त बनाने का कार्य किया, उसी के लिए इनको ये पुरस्कार मिला है। और आपको बता दूं, उन्होंने किसान उत्पादक संगठन फार्मर्स प्रोड्यूसर्स ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की थी 2018 में, और उसके जरिए छत्तीसगढ़ में 6000 से अधिक आदिवासी महिलाओं के जीवन को बदलने का प्रयास किया था। और इस बार इनको ये जो रोहिणी नैयर पुरस्कार मिला है, ये इसका दूसरा संस्करण है, या कह सकते हो दूसरी बार इनको मिल रहा है। तब आप जानना चाहोगे कि पहली बार किसे मिला था, तो ये पहला रोहिणी नैयर पुरस्कार मिला था सेठ रिचम संगतम को, और अब दूसरी बार मिल रहा है दीनानाथ राजपूत को। और अभी ये उनको पुरस्कार दिया किसने, तो 15वें वित्त आयोग के जो अध्यक्ष है एन के सिंह, उन्होंने इनको ये सम्मान दिया। बाकी देखो रामचंद्र गुहा की बात करेंगे तो 2023 के लिए एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार जीता था। ललित नटराजन बाल श्रम उन्मूलन के लिए इनको इकबाल मसीह पुरस्कार 2023 मिला था। तो यहाँ पे इस प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इनका नाम याद रखना दीनानाथ राजपूत का। हम बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए, अभी हाल ही में किसे wild life photographer of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा विहान तलिया। तो बंगलुरु के 10 वर्षीय विहान तालिया, इनको wild life photographer of the year प्रतियोगिता में 10 वर्ष और उससे कम उम्र की श्रेणी में शीर्ष पुरस्कार मिला है। और याद रखना, इस पुरस्कार को फोटोग्राफी के ऑस्कर के रूप में भी जाना जाता है। अब आप कहोगे कि उन्होंने ऐसी कौन सी फोटो खींच ली, बताओ तो। तो देखो, ये रही वो फोटो, और इस फोटो में उन्होंने एक मकड़ी को आकर्षक मुद्रा में दर्शाया है जो भगवान कृष्ण की मूर्ति के बगल में स्थित है। तो ध्यान रखना, इनका नाम है विहान तलिया। अच्छा, आप जानते हो अभी United Nation World Trade Organization ने किस राज्य के धोर्डो गांव को 2023 के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के रूप में चुना था? चलो ये होमवर्क प्रश्न मैं आपको दे रहा हूं, इसका उत्तर देंगे आप लोग। ये धोर्डो गांव ये कहां पर है? बाकी Michael Douglas Satyajit Ray life time achievement award के लिए चुना गया इनको। रवि कन्नन, आप जानते हो तो रेमन मैग्सेसे अवार्ड 2023 में चार एशियाई लोगों को चुना गया था, उसमें से एक भारतीय हैं ये। और ये जो रेमन मैग्सेसे अवार्ड है ना, इसे एशिया का नोबेल का नोबेल पुरस्कार कहते हैं। शिवशंकरी, बत्तीसवां सरस्वती सम्मान 2022 मिला इन्हें। तमिल लेखिका हैं, इनके उपन्यास का नाम है सूर्यवंशम। तो ये सारे इंपॉर्टेंट ऑप्शन हैं, इनको भी ध्यान में रखना। बढ़ते हैं आगे। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किसे 2023 के एजुताछन पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो आंसर होगा एस के वसंथन को। तो एजुथाचन पुरस्कार की बात करें तो ये साहित्य के क्षेत्र में केरल का सर्वोच्च पुरस्कार है। इसमें पुरस्कार राशि कितनी दी जाती है? तो पांच लाख रुपए। और इस बार का मिला है किसे? एस के वसंथन को। आपको बता दूं, इन्हें इससे पहले सन 2007 में केरल साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिल चुका है। फिर अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में किसने 2023 का ब्रिटिश अकादमी पुस्तक पुरस्कार जीता है? तो आंसर होगा नंदिनी दास ने। आपने नंदिनी दास का नाम इस साल जरूर सुना होगा, और जब भी बुक्स वाला प्रश्न आता है, मैं पुरानी बुक्स आपको रिवाइज कराता हूं 2023 की, तो वहां पे इनका नाम मैंने आपको कई बार रिवाइज कराया है। बुक का नाम क्या है? Courting India, England, Mughal India and the origins of empire. ये लिखी थी इस बार इन्होंने, तो उसी के लिए इनको ये ब्रिटिश एकेडमी अवार्ड, जिसका पूरा नाम है British Academy Book Prize for Global Cultural Understanding, जो कि एक अंतर्राष्ट्रीय नॉन फिक्शन पुरस्कार है, जो अभी भारत में जन्मी लेखिका नंदिनी दास को उनकी पहली पुस्तक Courting India, England, Mughal India and the origins of empire के लिए दिया गया। आपको बता दूं, ये जो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार है, इसे पहले नायेफ अल रोघन पुरस्कार के रूप में जाना जाता था। इसे 2013 में स्थापित किया गया था और देता कौन है, है तो ब्रिटिश एकेडमी के द्वारा इसे दिया जाता है। ये पॉइंट याद रखना।
अवार्ड का नाम याद रखो, किसे दिया गया, उनकी किस बुक के लिए दिया गया, ये याद रखो। चलो फिर बताओ, हाल ही में किसे केरल ज्योति पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा टी पद्मनाभन को। तो प्रसिद्ध लेखक हैं टी पद्मनाभन, जिनको साहित्य में उनके उल्लेखनीय कार्य के लिए केरल ज्योति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। देखो, जिस तरह से पद्म पुरस्कार दिए जाते हैं ना, उसमें तीन श्रेणियां होती है। सबसे बड़ा होता है पद्म विभूषण, फिर आता है पद्म भूषण और फिर आता है पद्मश्री। उसी तरह से केरल सरकार ने भी 2021 में ये शुरू किए थे, जैसे पद्म विभूषण की जगह तो केरल ज्योति, पद्म भूषण की जगह केरल प्रभा और पद्मश्री की जगह केरल श्री। और इसी में हम बात कर रहे हैं अभी, ये केरल ज्योति पुरस्कार दिया गया किसे? टी पद्मनाभन को। ये एक ही व्यक्ति को दिया जाता है, तो इस बार किसे दिया गया? टी पद्मनाभन को। और अगर पूछे, या मैंने आपको पढ़ाया भी है कई बार, कि पहली बार ये किसे दिया गया था, एम टी वासुदेवन नायर को दिया गया था। जब भी अवार्ड्स वाला प्रश्न आता है, कई बार इनका नाम मैंने आपको रिपीट करवाया है। जबकि केरल प्रभा ये तीन लोगों को दिया गया और केरल श्री ये छह लोगों को दिया गया। तो आप ये केरल ज्योति वाला नाम जरूर याद रखना, ये किसे मिला है? टी पद्मनाभन को मिला है। बाकी और ये प्रश्न आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या है प्रश्न? कि अभी हाल ही में यूनेस्को ने किसे भारत का प्रथम साहित्य का शहर बनाने की घोषणा की है? तो आंसर होगा कोझिकोड को। तो अभी यूनेस्को ने केरल के कोझिकोड शहर को साहित्य के शहर का खिताब दिया है, यानी कि सिटी ऑफ लिटरेचर का खिताब। और याद रखना, ये गौरव प्राप्त करने वाला ये भारत का पहला शहर बन गया है। अच्छा, अभी इसी के साथ मध्य प्रदेश के ग्वालियर को संगीत के शहर के रूप में भी मान्यता दी है। वैसे मैं आपको बता दूं कि ग्वालियर के पहले वाराणसी और चेन्नई भी इस कैटेगरी में शामिल हो चुका है। अभी मैं आपको पूरी लिस्ट बताऊंगा। तो हमने कहा कि यूनेस्को ने इन्हें अपने यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क में शामिल किया है और अब तक इस नेटवर्क में इस 100 से अधिक देशों के 350 शहरों को शामिल किया जा चुका है। तो प्रश्न में प्रश्न में हमने क्या देखा कि भारत का पहला साहित्य का शहर यानी कि सिटी ऑफ लिटरेचर ये कौन सा शहर बना है? तो आंसर होगा कोझिकोड। लेकिन अगर आप पूछोगे कि इस नेटवर्क में, इस लिस्ट में सिटी ऑफ लिटरेचर का खिताब पाने वाला पहला शहर कौन सा था, तो ये चेक रिपब्लिक की कैपिटल प्राग था, जिसे ये टैग मिला था, ये सम्मान मिला था 2014 में। और अगर आपसे पूछे कि इन्हें इस लिस्ट में कहाँ पे शामिल किया गया, तो यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क का जो अभी वार्षिक सम्मेलन हुआ वहां पे, कहाँ पे हुआ था ये वार्षिक सम्मेलन, ये समिट? पुर्तगाल के ब्रागा में। वहीं पे अभी विश्व के टोटल 55 शहरों को इसमें शामिल किया गया अलग-अलग कैटेगरी में। और इस समिट की थीम भी थी अगले दशक के लिए युवाओं को मेज पर लाना। तो इन 55 शहरों में जिनको अभी इस नेटवर्क में शामिल किया गया। इसमें दो भारतीय शहर हैं, एक तो कोझिकोड है जिसे कौन सा टैग मिला है या किस कैटेगरी में ऐड किया गया, तो साहित्य के शहर सिटी ऑफ लिटरेचर, और ग्वालियर को संगीत का शहर का टैग मिला। वैसे इस नेटवर्क में भारत के और भी शहर हैं जो पहले से शामिल हैं। मैं यहाँ पे लिस्ट लगा रहा हूँ तो आप आराम से उनको पढ़ सकते हैं। और अगर देखो एग्जाम में एग्जामिनर और भी डीप में जाकर के अगर पूछना चाहे तो वो पूछ सकता है कि इस लिस्ट में कितनी कैटेगरीज में शहरों को शामिल कर सकते हो आप, तो सात कैटेगरीज हैं। वो सात कैटेगरीज भी मैं यहाँ पे शो कर रहा हूँ। तो यहाँ पे जितनी भी तरह से प्रश्न बन सकते हैं वो सारे प्रश्न मैंने आपको बता दिए हैं। लेकिन अब बात यूनेस्को की भी हुई है तो उसके भी स्टैटिक देख लेते हैं। देखो यूनेस्को की स्थापना होती है 1945 में। इसकी फुल फॉर्म होती है United Nation Educational and Scientific and Cultural Organisation. Headquarter मिलेगा पेरिस फ्रांस में और डायरेक्टर जनरल है ऑद्र। अच्छा, अभी हमने पढ़ा था यूनेस्को में भारत की इकतालीसवीं और बयालीसवीं वर्ल्ड हेरिटेज साइट कौन सी बनी है, तो इकतालीसवां तो बना था शांति निकेतन जो कि है पश्चिम बंगाल में, और बयालीसवां बना था होयसला मंदिर जो कि है कर्नाटक में। तो ये भी आप ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में सभी जिलों में हॉलमार्किंग केंद्र वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा केरल। तो इडुक्की में हॉलमार्किंग केंद्र के उद्घाटन के साथ ही केरल अपने सभी चौदह जिलों में हॉलमार्किंग केंद्र स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। हॉलमार्किंग भाई आपने देखा होगा या सुना होगा, जब सोने के ज्वेलरी वगैरह आभूषण वगैरह आप लेने जाते हो तो उसके पीछे आप देखोगे तो बीएसआई की हॉलमार्किंग होती है। बीएसआई मतलब भारतीय मानक ब्यूरो, जो उन गहनों की विश्वसनीयता बताता है, उसकी प्योरिटी के बारे में बताता है। फिर बताइए, अभी हाल ही में दुनिया की पहली यात्री फ्लाइंग टैक्सी EH216S को किसने मंजूरी दी है? तो आंसर होगा चाइना ने। तो ये दुनिया की पहली पैसेंजर फ्लाइंग टैक्सी है जिसे मंजूरी दे दी गई, मतलब उड़ान के लिए योग्यता प्रमाण पत्र इसे मिल गया है। इसका नाम EH216S है और कहाँ पे चलेगी ये? चाइना में। इसमें दो पैसेंजर बैठ सकेंगे। इसकी रेंज होगी 30 किलोमीटर की और इसकी स्पीड होगी 130 किलोमीटर प्रति घंटा। इसका निर्माण किया है ई हैंग कंपनी ने, ये चाइना की कंपनी है। तो इतनी सी बातें आपको याद रखनी है। और इसी तरह से आपको याद आएगा, अभी अमेरिका ने LF model A electric flying car को मंजूरी दी थी। तो इसका नाम याद रखना, LF model A electric flying car है ये। और अगर आपसे पूछे कि दुनिया का पहला मीथेन से उड़ने वाला रॉकेट भी किसने लॉन्च किया था, चाइना ने ही लॉन्च किया था।
फिर बताइए, अभी हाल ही में राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा इकतीस अक्टूबर को। तो हमारे पहले गृह मंत्री थे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी, इनकी जयंती को हम हर साल नेशनल यूनिटी डे के रूप में मनाते हैं। और इस साल सरदार पटेल जी की हम एक सौ अड़तालीसवीं जयंती मना रहे हैं। और आपको बता दूं, अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसी अवसर पे युवा भारत संगठन की शुरुआत की है और इस संगठन में युवाओं को राष्ट्र निर्माण के आयोजनों में सक्रिय भूमिका निभाने का अवसर मिलेगा। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल, उन्हें भारत में लौह पुरुष के रूप में भी जाना जाता है। वे भारत के पहले गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री भी थे और उन्हें 1931 में कराची में कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। और सरदार की उपाधि किसने दी थी आप जानते ही हो, बारडोली की महिलाओं ने उन्हें सरदार की उपाधि दी थी। और उनका एक स्टेचू बड़ा फेमस है जिसे आप स्टेचू ऑफ यूनिटी कहते हो। सरदार पटेल जी की स्टेचू है ये, दुनिया की सबसे ऊंची है, लंबाई 182 मीटर है। कहाँ पर है? केवड़िया गुजरात में है, नर्मदा नदी के किनारे साधु बेट द्वीप पर है ये। इसके वास्तुकार है राम वी सुतार। और मैं आपको बता दूं साथ में कि इकतीस अक्टूबर को विश्व शहर दिवस वर्ल्ड सिटी डे भी मना रहे हैं, जिसकी थीम है सभी के लिए टिकाऊ भविष्य का निर्माण। फिर बताइए, अभी एक नवंबर को किस राज्य का स्थापना दिवस नहीं होता है? तो आंसर होगा इसका अरुणाचल प्रदेश। तो किन किन का होता है? तो देखो, एक नवंबर को सात भारतीय राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश अपना स्थापना दिवस मनाते हैं। कौन कौन से हैं वो? तो सात राज्यों में तो आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, हरियाणा, पंजाब, कर्नाटक, केरल और मध्य प्रदेश आ जाएंगे। ये हो गए सात राज्य। और दो केंद्र शासित प्रदेश, दो यूनियन टेरिटरीज हैं, लक्षद्वीप और पुडुचेरी। तो एक बार मैं आपको खुल के और बता दूं तो पंजाब और हरियाणा ये अस्तित्व में आए थे एक नवंबर 1966 को। कर्नाटक एक नवंबर 1956 को मैसूर राज्य का नाम बदल के कर्नाटक कर दिया था। यहाँ की कौन सी भाषा है? कन्नड़ भाषा है। और एक नवंबर सन 2000 को मध्य प्रदेश से अलग होकर के छत्तीसगढ़ बना था, भारत का दसवां राज्य बना था ये। मध्य प्रदेश एक नवंबर 1956 1956 को अस्तित्व में आया था, जिसे भारत का हृदय हार्ट ऑफ इंडिया कहते हैं। एक नवंबर 1956 को ही आंध्र प्रदेश का गठन हुआ था। और आपने पढ़ा है कि भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य आंध्र प्रदेश ही है। केरल ये भी अस्तित्व में आया था एक नवंबर 1956 को ही। यहाँ पे कौन सी भाषा है? मलयालम भाषा। ये तो आपके सात राज्य हो गए और दो यूनियन टेरिटरी हैं, लक्षद्वीप और पुडुचेरी। ये अस्तित्व में आए थे एक नवंबर 1956 को ही। तो इस तरह से याद रखना है एक नवंबर को किन किन राज्यों ने और किन केंद्र शासित प्रदेशों ने अपना स्थापना दिवस मनाया। तो सात राज्य हैं और दो केंद्र शासित प्रदेश है, वो मैंने आपको बता दिए, ये आप ध्यान में रखना। बढ़ते हैं आगे।
चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में विश्व शाकाहारी दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा एक नवंबर को। तो विश्व शाकाहारी दिवस ये हर साल एक नवंबर को मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य क्या है? इसे मनाने का उद्देश्य है शाकाहारी खाने में लोगों की रुचि बढ़ाना। इस दिन को इंग्लिश में आप बोलोगे वर्ल्ड वेगन डे। इसका मतलब हो गया वेगन किसे कहते हैं? एक तो शाकाहारी आप बोलते हो वेजिटेरियन, कि हाँ भाई आप मांस मीट मच्छी वगैरह ये नहीं खा रहे हो, लेकिन हाँ आप दही खा रहे हो, दूध खा रहे हो, डेयरी प्रोडक्ट्स का सेवन कर रहे हो, तो हम उसे भी शाकाहारी बोलते हैं। लेकिन वेगन में यहाँ पे स्पेशल जोर दिया गया है कि आप पशुओं से जो निर्मित चीजें होती हैं या पशुओं से जो भी आपको चीजें मिलती है आप वो भी नहीं खाओगे। दूध आपको गाय से मिलता है, दही दूध का बनता है वो भी गाय से मिलता है एक तरह से। मतलब जितने भी आपके डेयरी प्रोडक्ट्स हो गए, पनीर हो गया, घी हो गया, ये सारे मिल कहाँ से रहे हैं? ये पशुओं से ही तो मिल रहे हैं। तो इसमें ये कहते हैं कि हम तो ऐसा कुछ भी नहीं खाएंगे जो हमें पशुओं से मिल रहा हो। हम यहाँ पे वही चीजों का सेवन करेंगे जो हमें पेड़ वगैरह में मिल रहे हों, पौधों वगैरह से हमें मिल रहा हो, फल फूल वगैरह खाएंगे हम। तो इसीलिए मैंने आपको इंग्लिश में बताया इसे वर्ल्ड वेगन डे, ये होता है एक नवंबर को। जबकि जो आप वेजिटेरियन डे होता है, वर्ल्ड वेजिटेरियन डे, वो एक अक्टूबर को मनाते हो। तो देखो इसमें एक छोटा सा अंतर था, वो मैंने आपको क्लियर कर दिया है, ये आपको ध्यान में रखना है। फिर अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा तीन नवंबर को। इसे इंग्लिश में बोलोगे आप international day of biosphere reserve. और अगर आपको याद हो तो ये दिन पहली बार हमने 2022 में मनाया था, तो इस बार ये इसका दूसरा संस्करण है। अच्छा, वैसे एक जैव विविधता दिवस भी होता है, बायोस्फीयर डे जिसे आप बोलते हो, वो कब होता है? वो 22 मई को होता है। ये है बायोस्फीयर रिजर्व डे। ये थोड़ा सा अंतर आप ध्यान रखना। चलिए फिर बताइए, अभी सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आधिकारिक प्रायोजक ऑफिशियल स्पॉन्सर किसे बनाया गया? तो आंसर होगा पेटीएम को। यहाँ हम बात कर रहे हैं नेशनल गेम्स 2023 की। कौन सा संस्करण है? थर्टी सेवेंथ नंबर का है। कौन होस्ट कर रहा है? गोवा। और इसका मैस्कॉट क्या है? शुभंकर मोगा है। आदर्श वाक्य है गेट सेट गोवा, और अब ऑफिशियल स्पॉन्सर बन गया है पेटीएम। तो ये इतने तो बेसिक प्रश्न आपको यहाँ से याद रखने हैं। आपको याद है पिछली बार वाला जो 36 नंबर के नेशनल गेम्स हुए थे वो कहाँ पे हुए थे? गुजरात में। उसका शुभंकर था शवच, और उसमें टॉप पर आता सर्विसेज 128 मेडल जीते थे, जिसमें से 61 गोल्ड रहे। अच्छा, पहली बार जो नेशनल गेम्स हुए थे वो कहाँ पे हुए थे और कब हुए थे? 1924 में हुए थे लाहौर में। फिर आपने देखा 2022 वाले वो गुजरात में हुए, अभी 2023 में गोवा में, और अगले बार 2024 में जो होंगे थर्टी एट्थ नंबर का संस्करण वो कहाँ पे होगा? उत्तराखंड में होगा। ये इंपॉर्टेंट है। पहले हम बात करते हैं पेटीएम की। स्थापना होती है 2010 में, फाउंडर है विजय शेखर शर्मा और इसके सीईओ भी वही है। हेडक्वार्टर इसका नोएडा यूपी में है। वो फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में मैक्सिकन ग्रैंड प्री 2023 का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा मैक्स वर्स्टैपन ने। और रेड बुल के ये ड्राइवर है मैक्स वर्स्टैपन, और अभी इन्होंने ही मैक्सिकन ग्रैंड प्री 2023 का खिताब जीत लिया है। इस सीजन में 18 रेसों में से ये उनकी 16वीं जीत है। और देखो, जब भी ये रेसिंग वाला प्रश्न आया है, मैंने आपको हमेशा 2-3 पॉइंट रिवाइज कराए। एक तो आपको ये याद रखना है कि भारत में ई प्रिक्स का जो पहला संस्करण हुआ था अभी ये हैदराबाद में हुआ था, लेकिन इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा कि अगले बार 2024 में ई प्रिक्स का इसका भारत में दूसरा संस्करण है, वो कहाँ पे होगा? होगा तो भारत में, लेकिन भारत में कहाँ पे? वो भी हैदराबाद में ही होगा। उसके अलावा चेन्नई में भारत और दक्षिण एशिया का पहला नाइट स्ट्रीट रेसिंग सर्किट भी बनेगा, ये भी ध्यान रखना। और आप जानते हो अभी भारत में पहली बार मोटो जीपी रेस का आयोजन किया गया था, उसका टाइटल स्पॉन्सर बना था इंडियन ऑयल। तो ये पॉइंट्स आप ध्यान रखना। बढ़ते आगे फिर बताइए कि 2034 के फीफा विश्व कप की मेजबानी ये कौन सा देश करेगा? तो आंसर होगा सऊदी अरब। तो 2034 में जो फीफा विश्व कप होंगे उसे होस्ट करेगा सऊदी अरब। एक्चुअली में हुआ क्या, ऑस्ट्रेलिया ने 2034 फीफा विश्व कप की मेजबानी के लिए जो बोली लगानी होती है उससे मना कर दिया, और अभी 31 october 2023 को बोली लगाने का आखिरी दिन था। तो अब बस इकलौता सऊदी अरब ही दावेदारी के लिए बचा है। तो अब मान सकते हैं कि 2034 में फीफा विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा, तो सऊदी अरब करेगा। इससे पहले अगर आपसे पूछें कि अभी 2022 में जो 22वां संस्करण हुआ था फीफा विश्व कप का, ये कहाँ पे हुआ था? कतर में हुआ था, जिसका शुभंकर मैस्कोट क्या था? लाइब। उसको अर्जेंटीना ने जीता था फ्रांस को हरा करके। और भी मैं आपको बताऊं तो उसमें गोल्डन बॉल का अवार्ड मिला था लियोनेल मेसी को, गोल्डन बूट अवार्ड मिला था फ्रांस के किलियन एम्बाप्पे को, और गोल्डन ग्लव अवार्ड मिला था अर्जेंटीना के एमिलियानो मार्टिनेज को। अर्जेंटीना जीता था, फ्रांस को हराया था। और याद रखना अगली बार जो होंगे 2026 में, जो कि इसका 23वां संस्करण होगा, ये तीन देशों में होंगे, अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा में। अब उसके 4 साल बाद जो 2030 में होने, वो अभी डिसाइड नहीं है कि कहाँ पे होंगे, लेकिन 2034 वाले ये सऊदी अरब में होंगे। फीफा की अगर बात करें तो स्थापना होती है 1904 में, हेडक्वार्टर है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में और प्रेसिडेंट है ज्ञानी इन्फेंटिनो। और फुटबॉल में अभी आपने पढ़ा था कि इसमें पुरुषों में बैलन डी और पुरस्कार किसे मिला था? लियोनेल मेसी को मिला था। और महिलाओं में बैलन डी और पुरस्कार ये मिला था एटाना बोनमाटी को, ये स्पेन की है, और लियोनेल मेसी ये अर्जेंटीना के हैं। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में ब्रिटिश एंड्योरेंस चैंपियनशिप में भाग लेने वाली पहली भारतीय महिला कार रेसर कौन बनी है? तो आंसर होगा हुमेरा मुश्ताक। तो हुमेरा मुश्ताक वे लंदन में आयोजित प्रतिष्ठित ब्रिटिश एंड्योरेंस चैंपियनशिप में भाग लेने वाली पहली भारतीय महिला कार रेसर बन गई हैं। तो यहाँ से आपको यही याद रखना है, एक तो ये ब्रिटिश एंड्योरेंस चैंपियनशिप ये एक कार रेसिंग प्रतियोगिता है जो कहाँ पे होती है? ब्रिटेन में, और इसमें पार्टिसिपेट करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है कौन? हुमेरा मुश्ताक। अच्छा, फिर बताइए, अभी हाल ही में वनडे क्रिकेट में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले खिलाड़ी कौन बन गए? तो आंसर होगा शाहीन अफरीदी। तो पाकिस्तान क्रिकेट टीम के फास्ट बॉलर हैं शाहीन अफरीदी और वनडे में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले ये फास्ट बॉलर बन गए हैं। उन्होंने इक्यावन मैचों में 100 विकेट लिए और इस तरह उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क का रिकॉर्ड तोड़ दिया। मिचेल ने बावन मैचों में 100 वनडे विकेट लिए थे। तो इनका नाम याद रखना, शाहीन अफरीदी इनका नाम है। फिर बताइए, अभी हाल ही में वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन का उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा टीवी नरेंद्रन को। तो टीवी नरेंद्रन जो कि टाटा स्टील के सीएमडी हैं और अभी इन्हीं को वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन का उपाध्यक्ष बनाया गया है। पहले हम वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन की बात करते हैं तो इसकी स्थापना होती है 1967 में, हेडक्वार्टर ब्रुसेल बेल्जियम में है। अब आपको याद आ गया होगा कि ब्रुसेल बेल्जियम में तो यूरोपियन यूनियन और नाटो का भी हेडक्वार्टर है और अभी इसके नए हेड भी बनाए गए हैं, उनका नाम है लियोन जे टोपेलियन और ये किस देश के हैं? ये अमेरिकी हैं, जबकि उपाध्यक्ष बने हैं टीवी नरेंद्रन, ये तो भारत के ही हैं, आपको बताइए, टाटा स्टील के सीएमडी हैं ये। बाकी देखो, अभी आपको बताए इंडियन वुमेन्स क्रिकेट टीम के कोच बने थे अमोल मजूमदार, बिम्स्टेक के महासचिव बने कौन? इंद्रमणि पांडे, और इस पद पर आने वाले ये पहले भारतीय हैं, इंपॉर्टेंट नाम है। और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के नए चीफ बने हैं रघु श्रीनिवासन। फिर बताइए, अभी हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के अगले क्षेत्र निदेशक के रूप में किसे नामित किया गया? तो आंसर होगा साइमा वाजेद को। तो साइमा वाजेद ये कौन है? ये बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना है, उनकी बेटी है ये, जो कि एक मानसिक स्वास्थ्य विशेषज्ञ है और अभी उनको डब्ल्यू एच ओ के दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के अगले क्षेत्र निदेशक के रूप में चुना गया है। और आपको बता दूं, वे पूनम खेत्रपाल सिंह का स्थान लेगी। पूनम खेत्रपाल सिंह ये पद संभालने वाली पहली महिला थी और अब साइमा इस पद पर 2024 से लेकर 2028 तक रहेंगी। देखो, पहले वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं तो स्थापना होती है 7 अप्रैल 1948 में, हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में और अध्यक्ष कौन है? तेद्रोस अधानोम है। फिर बताइए, अभी हाल ही में भेल का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक यानी कि सीएमडी किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा कोप्पू सदाशिव मूर्ति को। तो अभी कोप्पू सदाशिव मूर्ति इनको भेल यानी कि भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड का सीएमडी नियुक्त किया गया है। वे किनका स्थान लेंगे? नलिन सिंघल का स्थान लेंगे। भेल की बात करें तो ये एक महारत्न कंपनी है, 1964 में इसकी स्थापना होती है, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और सीएमडी तो यही हो गए हैं कोप्पू सदाशिव मूर्ति। आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि भारत में अभी वर्तमान में कितनी महारत्न कंपनियां हैं और अभी नवरत्न कंपनियां कितनी हो गई हैं। बाकी इंद्र सेना रेड्डी की बात करें, त्रिपुरा के गवर्नर हैं और अभी उड़ीसा के गवर्नर बने थे रघुबर दास। और जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में भारत के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बने थे अरिंदम बागची, इनका नाम है, ये नाम इंपॉर्टेंट है, तो ये पॉइंट्स ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
चलिए फिर बताइए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुरक्षा पर पहला वैश्विक नेताओं का शिखर सम्मेलन ये कहाँ पे आयोजित किया गया? तो आंसर होगा यूके में। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं global summit on artificial intelligence safety की, जो हुआ 1 और 2 नवंबर को, और ये इस तरह का पहला सम्मेलन है, तो ये आप ध्यान में रखना। अच्छा, चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में इंटरनेशनल सोलर अलायंस की छठी असेंबली का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस इसकी अभी छठी असेंबली का आयोजन अभी 31 october 2023 को नई दिल्ली के भारत मंडपम में किया गया और इसकी अध्यक्षता की है हमारे केंद्रीय विद्युत और नवीन व नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री हैं आर के सिंह। उन्होंने आपको बता दूं इस बार तो ये छठी बैठक हो रही है, इसकी जो पहली बैठक हुई थी वो 2018 में हुई थी नई दिल्ली में ही। और ये भी याद रखना इंटरनेशनल सोलर अलायंस के जो महानिदेशक हैं वो कौन है? डॉक्टर अजय माथुर हैं। इनका नाम हमने Current Affairs में ही पढ़ा था और इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा गुरुग्राम हरियाणा में। मतलब आप कह सकते हो कि ये पहला अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका मुख्यालय आपको मिलेगा भारत में। इस संगठन के गठन की बात करें तो भारत और फ्रांस ने मिलकर के 2015 में पेरिस में आयोजित जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन यानी कि कोप 21 सम्मेलन में इसका गठन किया था। भारत इसका अध्यक्ष है, फ्रांस उपाध्यक्ष है। और इसका गठन करने का उद्देश्य क्या रहा? तो सौर ऊर्जा को बढ़ावा देना और कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य स्थित देशों को सौर ऊर्जा के क्षेत्र में समृद्ध करना। मैं आपको बता दूं कि कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में जो भी देश है उन्हें सनशाइन देश कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? ऑब्वियस सी बात है क्योंकि वहां पे सबसे ज्यादा सूर्य की रोशनी होती है। तो उस सूर्य की रोशनी को, या यूं कहूं कि उस हीट एनर्जी को हमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना है, यही इसका उद्देश्य है। इसमें 116 सदस्य देश हैं, जिसमें से 94 देश इसके पूर्ण सदस्यता वाले देश हैं। तो याद रखना अभी इसकी छठी असेंबली का आयोजन कहाँ पे हुआ? नई दिल्ली हुआ, नई दिल्ली में। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए कौन सा देश 2024 में विश्व दूरसंचार मानकीकरण असेंबली की मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा भारत। अच्छा, अभी आपको याद है कि इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 का आयोजन कहाँ पे किया गया था? नई दिल्ली में, जो कि इसका सातवां संस्करण था। वहीं पे हमारे संचार और आईटी मंत्री, कम्युनिकेशन एंड आईटी मिनिस्टर हैं अश्विनी वैष्णव, इन्होंने घोषणा की कि 2024 में वर्ल्ड टेलीकम्युनिकेशन स्टैंडर्डाइजेशन असेंबली की मेजबानी ये भारत ही करेगा, जो 5G और 6G नेटवर्क की प्रगति की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में जारी परिवहन मंत्रालय की 2023 की रिपोर्ट के अनुसार 2022 में भारत में सड़क दुर्घटनाओं में कितने लोगों की जान गई? तो आंसर होगा 1.68 लाख। तो अभी सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्रालय ने भारत में सड़क दुर्घटनाओं पर वार्षिक रिपोर्ट 2022 को जारी किया है, जिसमें बताया गया कि पिछले साल देश में सड़क दुर्घटनाओं में वृद्धि हुई है।
मतलब 168 लाख से अधिक मौतें हुई हैं। मतलब आप यूं भी कह सकते हो कि 1.68 लाख से अधिक मौतें हुई हैं और 4.43 लाख से अधिक लोग घायल हुए हैं। और अगर पूछे कि 2022 में 2021 की तुलना में सड़क दुर्घटनाओं में कितने प्रतिशत की वृद्धि देखी गई, तो आंसर होगा 11.9%। वहीं दुर्घटनाओं के कारण होने वाली मौतों में कितनी वृद्धि देखी गई, तो 9.4%। मतलब प्रतिदिन एवरेज 1264 दुर्घटनाएं और चार सौ बासठ मौतें हुई हैं। ये इस रिपोर्ट में बताया गया जो मैंने आपको बता दिया। और वैसे सड़क व परिवहन मंत्री हमारे कौन है? नितिन गडकरी जी हैं। फिर बताइए, अभी हाल ही में बन्नी उत्सव ये कहाँ पे मनाया गया, तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश में। ये बन्नी उत्सव हर साल आंध्र प्रदेश के कुरनूल में मनाया जाता है। और इसमें क्या होता है, तो इसमें जो लोग हैं वो दो देवताओं को अपने पाले में रखने के लिए एक दूसरे पर लाठियों से वार करते हैं। एक्चुअली में लोगों का मानना है कि जो भी देवताओं की मूर्ति को अपने यहाँ पे लेकर के लाने में कामयाब होता है तो उससे गांव में समृद्धि आती है। अब आपके लिए ये प्रश्न एग्जाम के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी इसमें तीन लोगों की मौत हो गई और कई लोग घायल हो गए, तो अभी ये चर्चा में रहा और सुप्रीम कोर्ट ने इस पर प्रतिबंध भी लगा दिया, भाई इसे लाठियों से वार करते हो, सीरियस हो जाओ, ज़्यादा लोग मर जाते हैं। और ये हर साल होता है, मतलब कोई ना कोई तो इसमें घायल होता ही है और कोई ना कोई इसमें मरता ही है। भाई ऑब्वियस सी बात है, लाठियों से मारते हैं, किसी की ज़्यादा लग गई, कम लग गई, गलत जगह लग गई, तो जन हानि हो जाती है ना इसमें। तो अभी सिंपल से आपको याद रखना है एग्जाम के लिए कि बन्नी उत्सव ये कहाँ का त्यौहार है, कहाँ मनाया जाता है, आंध्र प्रदेश में। फिर बताइए, हाल ही में सिंधिया और अट्ठारह सौ सत्तावन नामक पुस्तक को किसने लिखा है, तो आंसर होगा राकेश पाठक ने। राकेश पाठक ये एक वरिष्ठ पत्रकार हैं और अभी इन्होंने ये बुक लिखी है जिसका नाम है सिंधिया और अट्ठारह सौ सत्तावन। तो बुक का नाम और लेखक का नाम याद रखना। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में भारतीय वायुसेना से मिग 21 बाइसन लड़ाकू विमानों की अंतिम विदाई ये कहाँ पे हुई, तो आंसर होगा बाड़मेर। तो मिग 21 बाइसन विमान इसने अभी अंतिम उड़ान भरी कहाँ, राजस्थान के बाड़मेर जिले के उत्तरलाई में। और इसने अगर पूछे कि किसके साथ उड़ान भरी, तो आंसर होगा सुखोई थर्टी एम के आई। अच्छा, आप पूछो कि इसे हटाया क्यों जा रहा है, क्योंकि एक तो ये काफी पुराना हो गया और इससे कई हादसे हो चुके हैं। मतलब आप देख लो कि मिग 21 से अब तक लगभग 400 से अधिक हादसे हो चुके हैं और इसी कारण से इसे उड़ता ताबूत भी कहा जाता है। आप पूछोगे कि इसे भारतीय वायुसेना में कब शामिल किया गया था, तो 1963 में। तो देख लो आप लगभग 60 साल इसे हो गए। अब आप जानना चाहोगे कि इसकी जगह हम फिर क्या इस्तेमाल करेंगे, तो मिग 21 की जगह मार्क वन ए का इस्तेमाल किया जाएगा। ये एक स्वदेशी हल्का लड़ाकू एयरक्राफ्ट है, लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, और आप कह सकते हो ये तेजस विमान का अपग्रेडेड वर्जन है।
फिर बताइए, अभी हाल ही में सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा वानखेड़े स्टेडियम में। तो अभी वानखेड़े स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण किया, जिसकी हाइट कितनी है उस प्रतिमा की अगर हाइट पूछेंगे तो 22 फुट है। और ये जो स्टेचू है ये स्ट्रोक खेलते हुए है, आप देख सकते हैं फोटो में। और इसके वास्तुकार अगर आपसे पूछे तो आंसर होगा प्रमोद कांबले। तीन चार पॉइंट्स यहाँ से याद रखने, किसकी स्टेचू हम बात कर रहे हैं? सचिन तेंदुलकर की। कहाँ पे स्थापित की गई? वानखेड़े स्टेडियम में। हाइट कितनी है? 22 फुट है। स्ट्रोक खेलते हुए ये स्टेचू है और इसके वास्तुकार है प्रमोद कांबले। अब सचिन से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं आपको रिवाइज कराता हूँ, जिसमें कुछ Current Affairs के प्रश्न भी आ जाएंगे आपके। देखो, पहले तो ये याद रखना, अर्जुन पुरस्कार उनको कब मिला था? 1994 में। खेल रत्न पुरस्कार 1997 में, पद्मश्री 1998 में, पद्म विभूषण सन 2008 में, और, और इनको भारत रत्न भी मिल चुका है। कब मिला था? 2014 में मिला था। और ये जरूर याद रखना कि भारत रत्न से, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित होने वाले एकमात्र खिलाड़ी हैं सचिन तेंदुलकर। इसके अलावा बहुत सारी उपलब्धियां इनके नाम है, जैसे कि कुछ उसमें से मैं आपको बताऊं तो 100 अंतर्राष्ट्रीय शतक लगाने वाले ये एकमात्र खिलाड़ी हैं और एक वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज यही हैं, जबकि वनडे और टेस्ट क्रिकेट दोनों में सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड भी इन्हीं के नाम है। इसके अलावा अभी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में तीस हजार से अधिक रन बनाने वाले एकमात्र खिलाड़ी हैं ये। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में तीस हजार से अधिक रन बनाने वाले एकमात्र खिलाड़ी हैं ये। और इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम क्या है? प्लेइंग इट माई वे। और अभी Current Affairs से मैं आपको याद दिला दूं, इनको कई जगह अभी ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, जैसे कि अभी चुनाव आयोग ने नेशनल आइकॉन बनाया था सचिन तेंदुलकर को, उसके बाद आर राव को भी बनाया वैसे। फिर आपने पढ़ा महाराष्ट्र सरकार ने मौखिक स्वच्छता अभियान के लिए स्माइल एम्बेसडर इनको बनाया था। आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप 2023 जो तेरहवां संस्करण है होस्ट किया भारत ने, उसके ग्लोबल एम्बेसडर बने थे सचिन तेंदुलकर। और सेवलॉन इंडिया ने दुनिया का पहला हैंड एम्बेसडर सचिन तेंदुलकर को बनाया। और अभी इनके ऊपर एक बुक लिखी थी बोरिया मजूमदार ने, बुक का नाम है Sachin at the rate fifty celebrating a maestro. तो इन सब कारण से अभी सचिन न्यूज़ में थे, तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा, ध्यान में रखना। अच्छा, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा कि ऑस्ट्रेलिया की एक प्लेयर है, एक क्रिकेट प्लेयर है, उनकी मूर्ति लगाई गई थी सिडनी क्रिकेट स्टेडियम में, तो मैं जानना चाहता हूं उन प्लेयर का नाम क्या है। ये Current Affairs का ही प्रश्न है। अब बताओ आप, हम बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में किस राज्य के राजभवन में प्रतिष्ठित सिंहासन कक्ष का नाम बदलकर सरदार पटेल जी के नाम पर रख दिया गया? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल। तो अभी पश्चिम बंगाल में कोलकाता के राजभवन में जो प्रतिष्ठित सिंहासन कक्ष है, इंग्लिश में बोलोगे तो थ्रोन रूम, इसका नाम बदलकर सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के नाम पर रख दिया गया। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी, अभी याद है इनकी जयंती मनाई हमने 31 अक्टूबर को, जिस दिन कौन सा डे होता है? नेशनल यूनिटी डे। और इनकी स्टैचू भी है हमारे पास, जो दुनिया की सबसे ऊंची स्टैचू है, जिसे आप कहते हो स्टैचू ऑफ यूनिटी।
फिर बताइए कि भारत का कौन सा विश्वविद्यालय ये अपना खुद का उपग्रह जिसका नाम है S S A M U S A T launch करेगा? तो आंसर होगा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ये अपना खुद का पहला उपग्रह सैटेलाइट लॉन्च करेगा जिसका नाम है ये S S A M U S A T और इसका नाम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के संस्थापक सर सैयद अहमद खान के नाम पर रखा गया है। देखो एस एस मतलब हो गया sir Syed Ahmad Khan, A M U मतलब हो गया अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और एस ए टी मतलब हो गया सैटेलाइट। ये एक नैनो सैटेलाइट है, मतलब छोटा सैटेलाइट है। अच्छा, इसी तरह से अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत की पहली यूनिवर्सिटी कौन सी थी जिसने अपना खुद का उपग्रह सैटेलाइट लॉन्च किया था, तो आंसर होगा अन्ना यूनिवर्सिटी। ये तमिलनाडु में है, जिसने 2009 में लॉन्च किया था सैटेलाइट जिसका नाम था A N U S A T. फिर बताइए अभी हाल ही में 31 october 2023 को समाप्त हुए मेरा माटी मेरा देश अभियान का संबंध किससे है? तो आंसर होगा संस्कृति मंत्रालय। तो मेरा माटी मेरा देश अभियान ये 9 अगस्त 2023 को शुरू किया गया था और इसकी नोडल एजेंसी है संस्कृति मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, जिसके मंत्री हैं जी किशन रेड्डी। और अभी 31 october 2023 को ये समाप्त हो गया, इसका समापन कर दिया गया। और इस अभियान का नारा जरूर याद रखना, नारा है मिट्टी को नमन वीरों को वंदन। तो ये अभियान उन वीरों और वीरांगनाओं को एक श्रद्धांजलि है जिन्होंने देश के लिए सर्वोच्च बलिदान दिया है। तो इसमें हर ग्राम पंचायत में हमारे जो वीर शहीद हुए हैं उनकी याद में शिलालेख स्थापित किए जाएंगे। इसके अलावा अमृत कलश यात्रा आयोजित की गई। इसमें हुआ क्या, देश के हर कोने से मिट्टी लाकर के दिल्ली में युद्ध स्मारक के पास अमृत वाटिका स्थापित की गई। और इसके अलावा पंच प्रण प्रतिज्ञा भी दिलवाई गई। मतलब इसमें पांच संकल्प हैं। वो क्या है? भारत के निर्माण में अपनी भागीदारी निभाना, गुलामी की मानसिकता से मुक्ति, देश की विरासत पर गर्व करना, देश की एकता के लिए सदैव प्रयास करना और देश के गौरव के लिए प्राण देने वाले वीरों से प्रेरित होकर के राष्ट्र की रक्षा करना। तो ये है मेरा माटी मेरा देश अभियान। तो ये आप ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में हुरुन इंडिया परोपकार सूची 2023 में टॉप पर कौन है? तो आंसर होगा शिव नादर। तो एच सी एल टेक के संस्थापक हैं शिव नादर और अभी हुरुन इंडिया फिलेंथ्रोपी लिस्ट 2023 में ये टॉप पर रहे। तो इस लिस्ट के अनुसार उन्होंने वित्त वर्ष 2023 में 2042 करोड़ रुपए का दान दिया है और ये लगातार पांचवा साल है जब वे इस दान वाली लिस्ट में टॉप पर हैं। वहीं दूसरे स्थान पर विप्रो के संस्थापक अजीम प्रेमजी हैं, 1774 करोड़ रुपए का इन्होंने दान किया। और अब आप सोच रहे होंगे कि रिलायंस वाले अंकल कहाँ पर है, जो कि भारत के सबसे अमीर व्यक्ति है, पर वो दान के मामले में तीसरे स्थान पर है। मात्र 376 करोड़ रुपए का उन्होंने दान किया है।
फिर बताइए अभी हाल ही में म्यूटमैन थर्ड मिसाइल का सफल परीक्षण किसने किया? तो आंसर होगा अमेरिका। तो म्यूटमैन थर्ड ये एक अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल है, इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। और अभी अमेरिकी सेना ने अपनी परमाणु क्षमता का प्रदर्शन करते हुए म्यूटमैन थर्ड मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। और ये म्यूटमैन थर्ड मिसाइल प्रणाली बोइंग कंपनी के द्वारा विकसित की गई है, जिसका रेंज 6000 मील से अधिक है, स्पीड 23 मैक या यूं कहूं कि 24,000 किलोमीटर प्रति घंटा है। कितनी खतरनाक है ये। और आपको बता दूं, इससे पहले इन्होंने जो म्यूटमैन फर्स्ट बनाई थी वो 1960 के दशक के शुरुआत में बनाई थी। अभी ये म्यूटमैन थर्ड है। फिर बताइए अभी हाल ही में कॉलिंस डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2023 किसे चुना है? तो आंसर होगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। और आपने तो नोटिस भी किया होगा, इस बार हमने कई बार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में पढ़ा है। तो वर्ड ऑफ द ईयर उसी को चुना जाता है जो उस साल कई बार सर्च किया गया हो, और जिस डिक्शनरी के द्वारा उसे चुना गया है वर्ड ऑफ द ईयर, इसका मतलब ये हो गया कि उनकी डिक्शनरी पे वो सबसे ज्यादा बार सर्च किया गया हो। तो याद रखना कि कॉलिंस डिक्शनरी ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को Collins word of the year 2023 चुना है।